नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है चैनल पे। और आज फाइव शेयर्स 300 डेज़ में सीरीज़ में आप नए वीडियो के साथ आपका स्वागत है। और अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आगे हम इन्वेस्टिंग के बारे में देखेंगे कि हम कैसे एक छोटे छोटे अमाउंट से शुरू करके भी हम कैसे अर्निंग कर सकते हैं। तो हमारा टारगेट सेम है, फाइव शेयर्स हम कोई भी चूज़ किया करेंगे, करते हैं और बाई करते हैं, और उनको 300 डेज़ के अंदर हमारा ये टारगेट है कि उस पूरे ग्रुप जो जब भी हम फाइव शेयर्स खरीद रहे हैं तो वैसे शेयर चूज़ करें जो हमें मिनिमम टेन परसेंट का रिटर्न दे सकें। तो इस सीरीज़ में चलिए आगे शुरू करते हैं। ये आपको ये पूरा वीडियो आपको पांच पार्ट में रहेगा, आप जो पार्ट आपको देखना है उस हिसाब से दे सकते हैं। पहला पार्ट है जिसमें हम लोग समरी शीट के बारे में बात करेंगे, जो आज पैंतालीस से छियालीस दिन हो चुके हैं, मिनिमम मतलब अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी डेज होने को आ गए हैं। तो हम ये देखेंगे कि कौन से शेयर ने कितना परफॉर्म किया, क्या परफॉर्म किया और हम कहाँ तक पहुँचे हैं। लास्ट टाइम समथिंग 5.6% पे हम लोग कुछ थे, और आज हम देखेंगे कि पिछले एक वीक में कैसा परफॉर्मेंस किया है हमारे शेयर ने। तो ये समरी शीट में हम लोग डिस्कस करते हैं। सेकंड हमारा रहता है top five companies of the day, यानी पांच शेयर्स आपके लिए रिकमेंडेड हैं और ये हम बाई करेंगे ट्यूसडे को, क्योंकि मार्केट बंद है तो हम लोग ये ट्यूसडे को बाय करेंगे। तीसरा है share of the day fundamental analysis. जो ये सेकंड पार्ट में पांच शेयर हमने लिए हैं, इनमें से हम एक कोई शेयर चूज करेंगे और उसके बारे में एक जस्ट ब्रीफ फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे। चौथा रहेगा हमारा what to buy in rupees thousand rupees. अगर आपके हाथ में हज़ार रुपये आज हैं तो आप कौन से शेयर लोगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि कई बार होता है कि कई लोगों का मुझे कॉल भी आता है, मतलब फ्रेंड्स फैमिली में ही, कि उनके पास ज़्यादा वो इन्वेस्ट करना नहीं चाहते हैं, क्योंकि आज भी लोगों को लगता है कि ये सट्टा है, ये गैम्बलिंग है। गैम्बलिंग नहीं है, आप उठा के देख लो, दुनिया के सबसे बड़े बिलेनियर मिलेनियर शेयर मार्केट से एनी how link है, या तो डायरेक्ट इन्वेस्टिंग करके या इनडायरेक्ट उनकी कंपनी को लिस्टिंग करके, राइट। जैसे वॉरेन बफेट डायरेक्ट इन्वेस्टर हैं, राकेश झुनझुनवाला राकेश डायरेक्ट इन्वेस्टर हैं, जो अपना पैसा शेयर मार्केट में लगाते हैं और उस पैसे से बनाते हैं। रिलायंस, एलॉन मस्क, माइक्रोसॉफ्ट के बिल गेट्स, ये लोग इनडायरेक्ट हैं। इनडायरेक्ट मतलब ये अपनी कंपनी को यहाँ पर लिस्ट करते हैं, शेयर मार्केट में लिस्ट करते हैं और अपना पैसा बनाते हैं। कंपनी परफॉर्म कर रही अलग है, प्लस उनके शेयर की वैल्यू भी बढ़ती जाती है, तो वो लोग वहाँ से भी पैसा कमाते हैं। तो इसीलिए अगर आपके पास हज़ार रुपये हैं तो आप इसको, ये गैम्बलिंग नहीं है, प्लीज़ इसको शुरू कीजिए। पांचवा पार्ट है कि लर्न टू अर्न। एक लर्निंग तो मैंने आज ही सिखा दी आपको अभी कि ये गैम्बलिंग नहीं है और आप कैसे पैसा इसमें कमा सकते हैं, बट फिर भी हम देखेंगे कि क्या हम नया सीख सकते हैं। ठीक है, फिर चलिए शुरू करते हैं आगे, इसको शुरू करते हैं फर्स्ट पार्ट समरी शीट के साथ। Thank you.
पहले पार्ट में आपका स्वागत है। ये पूरी शीट है जो हमने बनाई थी, अगर आप चाहो तो ये शीट को पूरी कॉपी कर सकते हो और इसको फॉलो कर सकते हो। इसमें हम लोग फाइव शेयर्स हमेशा ऐड करते जाते हैं कि फाइव कौन से हैं, और आप देख सकते हो कि जो पहला हमने शुरू किया था, सॉरी, पहला हमने सत्ताईस जून से शुरू किया था, यानी सत्ताईस जून को हमने शुरू किया था और इस सीरीज़ को यानी प्रोजेक्ट वन को, जिसमें अभी तक हमारा 47 डेज़ हो चुके हैं। आज के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो 47 डेज़ हो चुके हैं। और, और ये अभी तक अगर आप देखेंगे तो पहले स्टॉक्स में से ग्लासको स्मिथ फार्मा ही अभी तक बिका नहीं है, बाकी सब शेयर अपने कर चुके हैं। तो अब देखते हैं कि कौन-कौन से शेयर ने अपना टारगेट अचीव किया है पिछले वीक में, टेन परसेंट में हम लोग देख लेते हैं और किसका हमने जीटीटी लगा के रखा है। तो आप देख सकते हैं कि ये पूरे सीरी हैं जिन्होंने अपना टारगेट अचीव किया है। टाटा स्टील ने बारह अगस्त को, बारह अगस्त यानी कल अपना टेन परसेंट का टारगेट अचीव किया। साथ में उसके साथ ही बेल ने भी अपना टेन परसेंट अचीव किया है बारह अगस्त को। और, और बाकी तो पुराने ही थे, ये दो नए हैं जिन्होंने अपना टेन परसेंट अचीव कर लिया है विद इन। अब टाटा स्टील को आप देखेंगे तो थर्टी डेज़ में उन्होंने अचीव किया है और ये वाइट इसलिए हैं क्योंकि ये अभी तक बिके नहीं है, ठीक है। सबसे बड़ा ध्यान रखिएगा कि ये बिके नहीं है, इनको मैंने जीटीटी में लगाया है। आप अगर zerodha यूज़ करते हैं, zerodha का लिंक दिया हुआ है, अगर आपका डीमेट अकाउंट नहीं है तो आप उसको ओपन कर सकते हैं। जीटीटी एक ऐसा ऑप्शन होता है जैसे अभी मैंने इसको टेन परसेंट पे लगा दिया है, राइट। अभी मैंने टाटा स्टील को eleven point one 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 percent है तो मैंने एक्चुअली माइनस दो परसेंट पे लगाया होगा अप्रॉक्सीमेटली, तो वो नाइन परसेंट प्रॉफिट पे होगा। अगर मान लो ट्यूसडे को मार्केट ओपन होती है और रेड जाती है, रेड मतलब नीचे गिरती है और टाटा स्टील का प्राइस भी नीचे गिरता है, तो आ, वो अगर नौ परसेंट जब पहुंचेगी तो वो ऑटोमेटिकली बिक जाएगी और मेरे पास मेरा कैश वैल्यू आ जाएगा, मेरे पास पैसा आ जाएगा, यानी जो बाईस हज़ार रुपये दिख रहे हैं यहाँ पे वो टोटल मेरे अकाउंट में वॉलेट में आ जाएगा। लेकिन इन कंपेरिजन टू that अगर आप मान लो कि ट्यूसडे को मार्केट ग्रीन जाती है और टाटा स्टील का स्टॉक अप जाता है और बारह मतलब सोलह अगस्त को आफ्टर इंडिपेंडेंस वो करीबन पाँच परसेंट बढ़ जाता है, पाँच परसेंट बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन परसेंट, तो सिक्सटीन परसेंट हो जाएगा ना, मैं उसको चेंज करके फोर्टीन परसेंट प्रॉफिट पे जीटीटी को चेंज कर दूंगा तो मेरा प्रॉफिट ऑटोमेटिकली बढ़ता रहेगा। और सेम चीज़ आप जैसे अदानी ट्रांसमिशन ये सब मैं देख सकते हो, यहाँ पे मैंने बारह परसेंट कमाए, अगर मैंने टेन परसेंट पे बेच दिया होता विदाउट जीटीटी तो मैं ये प्रॉफिट नहीं बना पाता। तो चलते हैं <coughs> देखते हैं कि सबसे बड़े लूजर्स एंड सबसे बड़े विनर्स कौन है अभी तक के। विनर्स मतलब ये तो ऑलरेडी विनर्स हैं जो टेन परसेंट कर चुके हैं, बट टेन परसेंट के पास कौन से हैं जो पहुंचने वाले हैं या सबसे ज़्यादा निगेटिव कौन है, पहले उनको देख लेते हैं। कि सबसे पहला निगेटिव दो टॉप टू को हम देखेंगे कि सबसे ज़्यादा निगेटिव अभी भी क्यों है। ये, ये एक है H C L Tech and Wipro.
Both companies are sleeping right now. Sleeping, sleeping में मैं बोल रहा हूँ शेयर मार्केट में अभी तक वो उठे नहीं है। And this is the right time to invest on in this company. आप इन दोनों कंपनियों में आप इन्वेस्ट कीजिए। ये स्लीपिंग जायंट हैं जो अब जगने वाले हैं। आप इनको जब बाई करेंगे तो आपको ये डेफिनेटली फ़ायदा देंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर आज भी आप इनको बाई करते हैं, मान लो एच सी एल टेक से करते हो और विप्रो से खरीद खरीद लेते हैं, मान लीजिए कि आपने बाई कर लिया, एक सेकेंड रुकिएगा प्लीज़। अगर आपने ये बाई कर लिया तो आपको सीधे सीधे बीस परसेंट का फ़ायदा हो रहा है इन कंपेरिजन टू माई, मेरे स्टॉक के, यानी मेरे पास जो पड़ा हुआ उससे आपको बीस परसेंट हो रहा है। डेफिनेटली मेरे से आपको फ़र्क नहीं पड़ता, मेन फ़र्क पड़ता है कि मार्केट में आपको विप्रो कैसे बीस परसेंट कमा के देगा। तो आपके चांसेस बीस परसेंट अर्न करने के ज़्यादा हैं इन कंपेरिजन टू मेरे। मैं जितने दिन में बीस परसेंट पहुंचूंगा, आप उससे आज के टाइम पे ऑलरेडी वो आप ज़ीरो प्रॉफिट हो गए। मैं को पहले अपने को ज़ीरो पे लाना होगा, फिर मुझे दस परसेंट पे जाना पड़ेगा, तो ये चीज़ें रहेंगी। तो आपको ये ऑलरेडी है। अब हम ये देख लेते हैं कि सबसे ज़्यादा क्लोज कौन से हैं, ठीक है, जो दस परसेंट के पास पहुँचे हैं। देखिए, अगर ये आपको शीट चाहिए होगी तो आप कभी भी कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, तो मैं आपको बता दूंगा कि आ, कैसे बनाई है ये शीट। और आ, ये है मेरा ओके seven point nine five percent, ठीक है, दोनों seven point nine five and seven point six four पे हैं। पहला है टाइटन, टाइटन एंड दूसरा है आरबीएल बैंक। अगर ये मंडे को मार्केट अच्छा जाता है तो ये लोग अपना टेन परसेंट अचीव कर लेंगे। और टाइटन, टाटा के स्टॉक अब बढ़ना चालू हुए हैं पिछले वीक से, तो I am sure कि टाइटन अगला अपना दस परसेंट अगले वीक में कंप्लीट कर लेगा। जहाँ तक मुझे लग रहा है अगले वीक में टाइटन कंप्लीट कर लेगा। RBL bank I am not sure right now, but कह नहीं सकते हैं कुछ भी। RBL bank is doing very good in comparison to bank, but bank Nifty भी अगर आप देखोगे तो बहुत अच्छा बढ़ा है, लेकिन यस आरबीएल बैंक का उतना इम्पैक्ट नहीं पड़ता है, लेकिन कर सकते हैं। तो अब चलो देखते हैं कि फाइनली हम लोगों ने कितना अचीव किया है। जब हमने शुरू किया तो ओके, अब हम पहुंच चुके हैं five point nine four six percent पे। तो अभी भी हमारे यानी ये छः परसेंट के करीब हम पहुंच चुके हैं विद इन फोर्टी सिक्स या फोर्टी सेवन डेज जो आपने देखा था ग्लासगो जब चालू हुआ था, फोर्टी सेवन डेज में हम लोग सिक्स परसेंट अर्न कर चुके हैं, ये आपके सामने। उसमें भी कुछ शेयर तो ऐसे थे जो मेरे पास पहले से निगेटिव पड़े हुए थे, राइट, जब मैं पूरे एनालिसिस के साथ नहीं कर रहा था, जस्ट एक नॉर्मल। अभी जब मैं प्रोजेक्ट बना के आपके सामने ये प्रस्तुत करता हूँ तो मैं इसको चाहता हूँ कि एकदम सही आपको, मतलब ये देखिए मैं पहली चीज़ बता रहा हूँ, ये पूरा वीडियो एजुकेशन पर्पस है। आप इसको देखेंगे तो आप खुद पढ़ेंगे, आप खुद एनालिसिस करेंगे और आप खुद इन्वेस्ट करेंगे। मेरा पर्पस एक ही है कि जो चीज़ मैंने सीखी है मैं चाहता हूँ कि आप भी देखें, आप भी सीखें। साथ में मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, सिंगल स्ट्रीम ऑफ इनकम पे डिपेंड ना रहें। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो जॉब के साथ में दूसरे सोर्स ऑफ अर्निंग बनाइए। एफ डी आर डी से कुछ नहीं होगा, इन्फ्लेशन उससे ज़्यादा महँगा है, महँगाई उससे ज़्यादा बढ़ रही है। एफ डी में आप 10 लाख 50 लाख रख के कोई फ़ायदा नहीं है, या चलो 1 लाख भी रखा है वो एक्चुअली निगेटिव है। उससे बेटर उस पैसे को यहाँ पे लगाइए, शेयर मार्केट में लगाइए, ज़मीन खरीद लीजिए अगर सही मिल रही तो, कुछ भी ले लीजिए, गोल्ड ले लीजिए वो भी चलेगा, लेकिन ज़रूर शुरू कीजिए इन्वेस्टिंग, बहुत ज़रूरी है। तो चलो चलते हैं सेकंड पार्ट में, पांच शेयर देख करते हैं कि कौन से पांच शेयर हमारे हैं इस बार के, ठीक है। चलो नेक्स्ट पार्ट। नमस्कार दोस्तों, चलो फिर से आपको दिखाते हैं कि आज के पांच शेयर्स कौन से हैं। Lucky five, lucky five to make us lucky actually <laughs> जो हमें आ, करने वाले हैं। तो पहला शेयर आप देखोगे तो सरप्राइज नहीं होगे, मोस्टली कई बार हर बार आता रहता है। कौन सा है, किस कीजिए, करेक्ट, रिलायंस है, ओएनजीसी नहीं <laughs> देखिए रिलायंस है, ओएनजीसी नहीं इस बार, ओएनजीसी ने अपने टारगेट मिस किया है अभी, ठीक है। तो 16 अगस्त को हम लोग खरीदने वाले हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के तीन शेयर। बीच में मुझे थोड़े से पैसे की ज़रूरत थी, जहाँ पे रिलायंस काफ़ी अप था, तो मुझे तीन शेयर बेचने पड़े थे, तो मैं उसके लिए भी तीन शेयर ऐड करना चाहता हूँ। मैं बस ऑलरेडी थर्टी थ्री शेयर्स थे जो आपकी शीट में पहले मैंने खरीदे थे, बट मैंने तीन शेयर निकाल दिए और तीन नए बाई करूँगा अभी वापस, ठीक है। और रिलायंस के अभी करंट जो प्राइस चल रही है वो टू सिक्स थ्री थ्री है, जो उसके छब्बीस सौ वाला नंबर था जिसको पे अटका हुआ था काफ़ी महीनों से, छब्बीस सौ को वो क्रॉस ही नहीं कर पा रहा था, वो इसने इस वीक के मतलब फ्राइडे को और थर्सडे को मेरे ख्याल से क्रॉस किया। तो फ्राइडे को तो ये उसके ऊपर था, तो तो डेफिनेटली ये क्रॉस कर चुका है, तो अब इसकी रैली आने वाली है, अब ये ऊपर जाएगा। हाँ, तो टोटल आपका इन्वेस्टमेंट करीबन करीबन आठ हज़ार के करीब रहेगा, डिपेंड की मार्केट की कंडीशन क्या है उस टाइम पे। सेकंड जो शेयर मैं रिकमेंड कर रहा हूँ वो है टाटा केमिकल्स लिमिटेड। बहुत ही अच्छा शेयर है। Tata chemicals, Tata Motors and Tata के कोई भी शेयर ले लो, और अदानी के आज के टाइम पे अगर आपके पास कुछ भी नहीं है ना पैसा, इन दो स्टॉक्स में डाल दो। रिलायंस नहीं बोलूँगा, अदानी और टाटा बहुत अच्छे हैं, लेकिन ठीक है, या आप इनको फॉलो कर सकते हो टॉप फाइव में से, ठीक है। टॉप फाइव में से टाटा केमिकल्स आप ले लीजिए, एक हज़ार का बाइंग प्राइस चल रहा है अप्रॉक्सीमेटली, तो चार हज़ार का रहेगा अप्रॉक्सीमेटली। थर्ड शेयर है टाटा स्टील, जो ऑलरेडी स्प्लिट हो चुका है और काफ़ी अच्छे प्राइस में है, जहाँ पे आ, कोई भी अफोर्ड कर सकता है। एक सौ छः रुपये में था कुछ, एक सौ बारह में आ गया, और आपने देखा कि टाटा स्टील ने टेन परसेंट अचीव कर लिया है आफ्टर जब स्प्लिट होके बोनस मिला शेयर्स, तो वो हो गया। तो चार शेयर मैं खरीदूंगा। और चौथा रिकमेंडेशन है वोडाफोन आइडिया लिमिटेड। ये काफ़ी दिनों से अटक गया है। एक्चुअली मैं बोलूँगा ना, वोडाफोन काफ़ी दिनों से अटक गया है, नहीं तो नॉर्मली वो आठ रुपये में आप बाई करो, नेक्स्ट वीक तेरह होता था, बारह होता था, फिर नीचे जाता था आठ या नौ रुपये में, फिर आप उसको सेल कर सकते थे नौ या बारह, अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह से बीस परसेंट वो पर वीक बनाता था। बट ये पिछले एक दो तीन महीने से मैं देख रहा हूँ कि ये आठ और नौ के बीच में ही घूम रहा है, उससे ऊपर इसका प्रोग्रेस नहीं हो रहा है। तो ये मेरा शायद लास्ट बाई है जहाँ पे मैं इन, इनको अभी बाई करूँगा और उसके बाद मैं इसको अवॉइड करूँगा, क्योंकि ये ऑलरेडी निगेटिव है। सो आई वॉज जस्ट ट्राइंग कि मैं उस निगेटिव को कर दूँ। तो ये वोडाफोन आइडिया आपके लिए रिकमेंडेड नहीं है आज के टाइम पे, डेफिनेटली ये पांच शेयर्स की लिस्ट में, बट वोडाफोन आइडिया, आइडिया मतलब लिमिटेड का मत लीजिए अभी, अभी फ़िलहाल मत लीजिए। पांचवा शेयर है विप्रो लिमिटेड। जैसा मैंने बोला कि विप्रो एच सी एल ये सो रहे हैं, इनको बस एक बार जग, जगाने की ज़रूरत है। एक बार जगे तो ये दौड़ना जो चालू करेंगे वो रुकेंगे नहीं जल्दी। विप्रो में थोड़ी सी चीज़ें हैं जो गलत जा रही हैं, लेकिन ठीक है, विप्रो बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत अच्छी कंपनी है, स्टेबल कंपनी है, इनकी बुक भी काफ़ी अच्छी है। बुक मतलब, आ, इनका डेट आप कैश फ्लो देख लोगे, इनके इन्वेस्टमेंट देख लोगे, इनके बिजनेस देख लोगे, तो ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है आज के टाइम पे, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, आप ज़रूर इन्वेस्ट कर सकते हो। तो ये टोटल पाँच शेयर हैं इन्वेस्टमेंट के लिए। तो अगर अ, अगर आपके पास, अ, चौथा भी मैं इसी में कंप्लीट करूंगा, जिसमें मैंने बोला था कि अगर आपके पास हज़ार रुपये हैं, मान लीजिए आप सोलह तारीख के आप सोचते हो कि आपको इन्वेस्ट करना है और आपके पास केवल हज़ार रुपये हैं, तो मेरा recommendation Tata steel and Wipro होगा। अगर आप देखोगे तो अगर मैं इनको ज़ीरो कर देता हूँ, अगर आप इसका एक ही शेयर ले लो विप्रो का, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो आपके पास टोटल ये करीबन आठ सौ में हो जाएगा। आप चाहो तो पाँच शेयर ले सकते हो, लेकिन मैं कहूँगा कि आप इसके केवल चार शेयर लो टाटा स्टील के और एक शेयर इसका लो, तो करीबन आठ सौ में होगा। और उसके बाद टाटा स्टील अगर नीचे जाता है तो आप वापस उस हज़ार रुपये में जो सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये बचे उससे आप टाटा स्टील का एक स्टॉक ले सकते हो, तो वो एवरेज आउट हो जाता है। लेकिन तभी बाई करना जब टाटा स्टील का शेयर दस परसेंट माइनस में हो आपके पोर्टफोलियो में, अगर हो तो। ऊपर जा रहा तो फिर तो आपको करना ही नहीं, फिर तो आप जब नेक्स्ट मैं पाँच शेयर दूंगा उसमें से आप हज़ार रुपये डाल के प्लस एक सौ जो बचा हुआ उसको ग्यारह सौ बारह सौ में मिला के आप कोई भी शेयर ले सकते हो। ये एक जस्ट प्लानिंग बता रहा हूँ कि आप क्या कर सकते हो। तो होप आप समझ गए होंगे कि मेरा क्या कहना है। ये चौथा पार्ट मैंने कवर कर दिया है साथ में। अम, अब हम लोग देखेंगे fundamental analysis of the stock, और इसमें हम आज कवर करेंगे टाटा केमिकल्स को।
चलिए दोस्तों, चौथे पार्ट में आपका स्वागत है, जिसमें हमने आपको बताया था कि हम फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे टाटा केमिकल्स का, फीचर्स आपको बताया है। तो चलो देखते हैं कि क्या हो सकता है आ, टाटा केमिकल्स में। और अब ये कैसा है ना कि देखो शेयर मार्केट में ये आपको लर्निंग भी बता रहा हूँ, अभी मैं पांचों पार्ट को भी इसी में कवर कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो गया। बट आ, आ, कभी भी हमें जो परफॉर्मेंस देखनी है कंपनी की तो हमें उसका पास्ट देखना पड़ता है, पास्ट में उसने कैसा किया है। तो जो हम फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं इसमें हम मोस्टली पास्ट देखते हैं। प्लस अगर आपको उसमें प्रॉफिट कैसे हो रहा है, क्या पॉसिबिलिटी है, उसके लिए हमेशा मैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बोलता हूँ कि आप उसका चार्ट देख लीजिए या उसके बारे में न्यूज़ जानिए, उसका फंडामेंटल कैसा है, उसके कैश फ्लो कितना है, प्लस उस कंपनी के फ्यूचर प्लानिंग क्या है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे एक ही बार में नहीं बताया जा सकता। तो फिर भी चलिए चलते हैं, हो सकता है आप कभी-कभी ना धीरे-धीरे आप कवर कर लेंगे और ये चीज़ें समझ जाएंगे। तो हम पहले इसका पास्ट परफॉर्मेंस देखते हैं। वन डे का रिटर्न इसका चार परसेंट था, फ्राइडे को बहुत ही अच्छा दिन था, चार परसेंट रिटर्न दिया इसने। और, और अगर आप एक महीने वीक का देखेंगे तो इसने सेवनटीन परसेंट दिया है। तो, तो आप समझ रहे हो शेयर मार्केट में कितनी प्रोबेबिलिटी होती है। आप बोलोगे कि यार आपने तो वही शेयर बताया जो बढ़ा है, ऐसे कई शेयर होंगे ना नीचे गिरे होंगे, तो डेफिनेटली आपको उन शेयर में जाना ही नहीं ना। आप क्यों जाओगे ऐसे शेयर्स में जिनका परफॉर्मेंस नहीं पता, आपको कुछ नहीं पता कि क्या हो रहा है। चलो पिछला वीक इनका अच्छा था, एक मंथ का परफॉर्मेंस देख लेते हैं। आपको कई बार मैंने दिखाया कि साल में उनका परफॉर्मेंस निगेटिव है, बट एक महीना बहुत अच्छा होता है। बट मैं कई बार उनको बाई करता हूँ क्योंकि वो अभी नए प्लानिंग के साथ आगे बढ़ रहे हैं वो शेयर्स। तो अगर आप एक महीने का रिटर्न देखोगे तो थर्टी थ्री परसेंट रिटर्न दिया है टाटा केमिकल्स ने, राइट। और वन ईयर का रिटर्न आप देखो तो ट्वेंटी सेवन परसेंट है। जो वन ईयर का रिटर्न है वो कम है वन मंथ के रिटर्न में। तो पिछला एक महीना बहुत ही क्रूशियल गया है, उसमें भी आप देखोगे तो आठ अगस्त से ये एकदम उड़ा है ऊपर। आठ अगस्त से चार अगस्त तक ये काफ़ी तेज भागा है। कहाँ नाइन हंड्रेड था, नाइन फिफ्टी, और ये हाईएस्ट जो गया है वो ग्यारह सौ गया है, ठीक है। अब पाँच साल का परफॉर्मेंस देखा जाए, पाँच साल की परफॉर्मेंस देखोगे तो आप खुद शॉक होगे, तीन गुना। पाँच साल में इसने आपके पैसे को तीन गुना कर दिया। आप, आपको क्यों बोल रहा हूँ कि आपके पास अगर पैसे नहीं है तो हज़ार रुपये का तो करो, हज़ार रुपये डालो ना, महीने का डालो यार, कौन बोल रहा है आप पर डे डालो, अगर आपके पास है तो आप डालो। और ये मोस्टली वीडियो मैं बनाता हूँ अपने दोस्तों फैमिली मेम्बर्स के लिए जो आज भी इसमें नहीं है। कोविड में मुझे लगा <coughs> कि मैं सर्वाइव नहीं कर सकता जॉब के साथ, या मेरा बिजनेस जो भी है, मैं एक ही चीज़ पे था, एक ही सोर्स ऑफ मेरी इनकम थी, बट मैं उस पर सर्वाइव नहीं करना चाहता था। Luckily I was lucky person कि मुझे वो फ़र्क नहीं पड़ा था कोविड में।
बट मैंने देखा था कि कई लोगों की हालत ख़राब हो गई क्योंकि एक ही जॉब पे टिके थे और एक ही बिज़नेस पे टिके थे। तो या तो उनका बिज़नेस बंद हो गया या उनकी जॉब चली गई या उनकी सैलरी कट हुई है, जो कि बहुत ही हार्ड था। सोच लो कि दो साल कोविड था तो इतनी हालत ख़राब हुई, अगर वो दोबारा पाँच साल रहता या कुछ हो जाता तो फिर कैसे सर्वाइव करते। इसलिए तभी मैंने सोचा कि नहीं, अब मुझे एक ही सोर्स ऑफ इनकम पे नहीं रहना है। मेरा एक बिज़नेस या जॉब रहेगी, साथ में मैं शेयर मार्केट करूँगा, क्रिप्टो भी करूँगा, डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज भी देखूँगा और जो भी हो सकता है, मतलब जो भी ऑप्शन मिल जाए मुझे कमाने के लिए मैं ना नहीं बोलूँगा। रियल एस्टेट है, दुकान है, कुछ भी है, I will go for it. मैं सिंगल सोर्स पे नहीं रहूँगा। तो वैसे ही करके मैंने धीरे धीरे थोड़ा बढ़ाना चालू किया। तो आप देख सकते हो कि तीन गुना हुआ था। <coughs> मैं ये नहीं कहूँगा कि आप लकी थे कि आपने लिया नहीं लिया, वो आपकी चॉइस है, बट आप देखो। और अब ये मैं जाता हूँ मैक्सिमम पे, इसके मैक्सिमम कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है कि ये कितने गुना हुआ है, राइट। अगर ये जनवरी 2003 से कंपेयर करें तो 57 में लॉन्च हुआ था। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं जो बोलता हूँ कि आपको कभी भी देखते रहना चाहिए, आप ऐसा नहीं कि एक बार डाल के आप भूल जाओ कि कितने में। यहाँ पे डाउन हुआ था, 112 पे आया था और 300 से 112 पे, यानी वन थर्ड आ गया था, राइट। उसके बाद ये वापस यहाँ पे उठा है 400, साढ़े चार सौ से ये सबसे लोवेस्ट देखो आप यहाँ पे 150 पे आ गया था और वहाँ पे भी 150 के करीब ही 200 के करीब आया। और जो अब उठा है ये 1000 के ऊपर पहुँच गया। और ये आप एकदम एंड देखो तो पीक है। इसलिए मैं कहता हूँ कि आप शेयर मार्केट में अगर इन्वेस्ट कर रहे हो तो भाई पाँच दस मिनट दिया करो, पंद्रह मिनट बीस मिनट रोज का दो, आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। देना ज़रूरी है, पाँच दस पंद्रह मिनट देने में कुछ नहीं जाता है। आप यार टॉयलेट जाते हो, बाथरूम जाते हो, मीटिंग है तो बात अलग है, मीटिंग के बाद तो पंद्रह दस मिनट मिलते ही हैं ना आपको। ऐसा तो नहीं कि पूरे दिन आप काम कर रहे हो, पूरे चौबीस घंटे काम कर रहे हो। आपको ना, ना सवा नौ से तीन बजे तक का कोई एक टाइम निकालना है, फिफ्टीन मिनट्स, और आप शेयर खरीद लो और बाई करो और अपने शेयर की परफॉर्मेंस ज़रूर चेक करो। मैं ये अवॉइड करूँगा कि आप मोबाइल में रखो और हर दो मिनट में देखो जिससे आपका काम डिस्टर्ब हो, वो मत करो। या तो काम करो या शेयर मार्केट करो। अगर काम कर रहे हो तो शेयर मार्केट का सब कुछ बंद होना चाहिए। और जब पंद्रह मिनट के लिए आप शेयर मार्केट आपका पोर्टफोलियो देख रहे हो, वो पंद्रह minute completely hundred percent share market के लिए ही होने चाहिए, बाकी किसी के लिए नहीं। तो अब चलो हम लोग, मेरी कई बार बहस होती है कि mutual fund, share market, SIP बहुत अच्छे हैं। मैं हमेशा कहता हूँ अच्छे हैं अगर आपके पास एक मिनट पंद्रह मिनट नहीं है देने के लिए। आप कहते हो कि नहीं आपके पास कोई चांस ही नहीं है कि आपको वीक में पंद्रह मिनट मिल जाएंगे या पर डे आप पंद्रह मिनट निकाल सकते हो। से एस I P क्या होती है, नॉर्मली मंथ में एक ही बार लगती है ना, तो मैं ये मानता हूँ कि मंथ में क्या एक बार आपके पास पंद्रह मिनट नहीं कि आप शेयर खरीद लो अपने लिए, ऐसा तो होगा नहीं, आप कर सकते हो राइट। महीने में एक छुट्टी तो लेते ही होगे ना, एक छुट्टी डेडिकेटेडली शेयर मार्केट में ले लो in comparison to S I P. क्यों मैं बोल रहा हूँ, अभी आप देखो मैक्सिमम क्या है यहाँ पे 1800, ये 1800 एक्चुअली उससे ज़्यादा हो सकता है अगर आपने जब भी यहाँ डिप गया है आपने उस टाइम पे थोड़े शेयर बाई किए हैं। अब मंथली का एक आदत डाल दो, मंथली में उस दिन खरीदो जिस दिन ये शेयर निगेटिव जा रहे हैं, और ये होता ही है, शेयर निगेटिव जाते हैं। वीक का चलो देखते हैं, ये वीक का है, यहाँ पे कब था, मंडे को ये 948 पे था, यहाँ से तो आपको कुछ नहीं पता, यहाँ से अप हो गया, आपको पता चला कि ये अप हुआ है राइट। अब आप इसमें भी कुछ नहीं कर सकते थे, बट यहाँ तो डाउन हुआ पाँच छः रुपये, एक कितना 91 पे था, यहाँ पे कितना है सेवेंटी, सेवेंटी, सेवेंटी रुपीज़ पे, बीस रुपये कम, तब बाई कर लो ना, तब बाई कर लो ना, क्या फ़र्क पड़ता है। फिर उसके बाद देखो बढ़ता ही गया ये। आपको <clears throat> ये चीज़ देखना बहुत ज़रूरी है। अगर वनडे का भी देखो, एक चार्ट देखो वनडे का, तो शेयर ऐसे जाता है, यहाँ से जो बढ़ना चालू हुआ था ये ऊपर ही गया, लेकिन कई बार ये नीचे भी आया, यहाँ पे नीचे आया है, यहाँ पे नीचे आया है देखो, और वापस ये यहाँ पे भी नीचे आया था, बाद में तो पूरा ही आ गया। तो आप अपने हिसाब से एक चूज़ कर लो, उस टाइम पे आप बाई कर सकते हो। अब हम लोग इसको देखते हैं कि <clears throat> एस आई पी और इसमें क्या फ़र्क होता है अगर आप इसको लेके गए होते तो। <clears throat> एस आई पी का रिटर्न कितना आया सर, राइट, 196, ठीक है, 196। और फाइव इयर्स का कब था, अगस्त, 300%। तो आपने देखा फाइव इयर्स में अगर आपने मतलब आप शेयर मार्केट में आप खुद पैसा डाल के खरीद रहे होते हैं तो चांसेस थे कि आप 300% मिनिमम, मैं मिनिमम बोल रहा हूँ वो 300% आप बना सकते थे। एस आई पी में आपका बना है कितना, 196%, क्योंकि अगर आप देखोगे तो 17 से ये यहाँ तक निगेटिव ही था एक्चुअली, यहाँ तक कब तक, उनतीस दो हज़ार बीस तक। 2020 से जो रन किया है इसने चेंज ही कर दिया लाइफ, राइट। 6000 का एटीन हंड्रेड, एटीन थाउजेंड बना दिया, दैट इज़ द पार्ट. तो लर्निंग वाला पार्ट मैं आज कवर नहीं करूंगा, इसी में कवर कर दे रहा हूँ। लर्निंग वाला मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि आपको क्या करना है, और साथ में की मैट्रिक्स ये सब आप देखना चाहो दे सकते हो। और 71% लोगों ने अभी भी इसको फोरकास्ट में बोला है कि आप जा सकते हो। साथ में सबसे इंपॉर्टेंट है कि डिफ़ॉल्ट प्रोबेबिलिटी आप देख सकते हो कि बहुत ही कम है, क्वालिटी चेक भी बहुत अच्छा है, ग्रोथ इसको थोड़ा सा डाउटफुल है बट ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और ये टाटा केमिकल्स का ब्रांड आप देख सकते हो कि टाटा ब्रांड है, तो टाटा ब्रांड्स एक्चुअली काफ़ी वर्क कर रहा है फॉर द टाटा मोटर्स के लिए।
खासकर सेमीकंडक्टर, केमिकल और थर्मल पावर, ये सब का आपस में लिंक हो रहा है। इसलिए टाटा अदानी का आप देखोगे तो वो उस सेगमेंट में जा रहे हैं जहाँ पे उनकी दूसरी कंपनी उसके लिए रॉ मटेरियल सप्लाई कर सके, उनको पावर दे सके, राइट। तो टाटा केमिकल्स, टाटा पावर और टाटा मोटर्स, ये तीन कंपनी जॉइंटली वर्क कर रही हैं टुवर्ड्स द इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल। तो इसलिए ये तीनों शेयर मार्केट, इन तीनों स्टॉक्स के प्राइस तो बहुत ही प्रॉफिटेबल हमें बना सकते हैं। तो अगर हम इनके पीस देखेंगे तो पिडिलाइट इंडस्ट्रीज़ है, एसआरएफ है, पीआई इंडस्ट्रीज़ है, एनातुल लिमिटेड है। फाइनेंशियल ट्रेंड देखेंगे तो आपको देख सकता है कि क्या हो रहा है, promoters low pledge promoters holding. और रिसेंट में देखना है Tata chemicals Q one review, robust soda ash demand drive healthy performance, ठीक है, ये कहा है last. Tata chemicals gain twelve percent on the strong Q one result, यानी दो क्यू वन का रिजल्ट में ट्वेल्व परसेंट का स्ट्रॉन्ग उनका हुआ है। कैश डिविडेंड भी इन्होंने ट्वेल्व, ट्वेल्व पॉइंट फाइव रुपीज़ दिया है कैश डिविडेंड। डिविडेंड भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है अगर आप डिविडेंड वाले स्टॉक में हो तो, क्योंकि आपको थोड़े थोड़े पैसे आपके अकाउंट में हमेशा रहता, आते रहते हैं। मैंने कैसे बोला था आपको, टाटा स्टील लेकर रख लो, साथ में उसको करते रहो। लेकिन अगर टाटा स्टील का प्रॉफिट नहीं भी कमाया तो टाटा स्टील आपको डिविडेंड देता रहेगा। तो डिविडेंड से भी आपकी एक दो रुपये, पाँच रुपये, छः रुपये, जो भी प्राइस डिविडेंड पर शेयर दे रहा है टाटा स्टील, वो आपको मिलेगा। सो, यहाँ पे क्लोज करते हैं और आगे बढ़ते हैं। आगे अकाउंट नेक्स्ट वीडियो मैं आपको जल्दी लाऊंगा और हम लोग कोशिश करेंगे टेन परसेंट जल्द से जल्द अचीव कर सकें। मार्केट क्योंकि कंटिन्यू बूम पे गया है तो अब चांसेस हैं कि मार्केट अपने आप को करेक्ट भी करे। बट ट्यूसडे को I am hoping कि मार्केट ग्रीन ही रहेगा और हम लोग अच्छा धंधा कर लेंगे, हाँ, अच्छा बिजनेस करेंगे ट्यूसडे को। तो मिलते हैं फिर से। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट्स कीजिए। आपके कोई भी क्वेश्चन आप डालिए उसमें, मैं आपको उस पर वीडियो बना के ही आपको दिखाऊंगा। अम, बाकी थैंक यू वेरी मच। आप सबका दिन शुभ हो।